गुजरात की पॉस सारी डिसीस फेमस है जैसे की हांडवा, खाखरा, फाफडा, डोकला तो आज हम बनाएंगे हांडवा तो हांडवा हम एकदम ट्रैडिशनल दरीके से बनाएंगे तो हांडवा बनाने के लिए हम पे मैंने ले लिया है हांडवे का कुकर हांडवे का कोकर आपने नहीं देखा है तो कुछ इस तरह का होता है इसके नीचे एक स्टैंड होता है उसके अंदर हमें रेत बननी होती है तो ये रेत में बर ली है मैं यही रेत को बार-बार यूज़ करती हूँ तो इसके अंदर हम पाने डालेंगे पाने से रेत को अच्छे से भिगो लेंगे और जो एक्स्ट्रा पानी है उसे हम निकाल लेंगे और इस तरह रेत को अच्छे से भिगो के हमें उसे रख देना है गरम होने के लिए ये जो stand है उसे हम एकदम middle में रखना होगा और gas की flame को हम on कर देंगे रेट को हमें थोड़ा गरम होने देना पड़ेगा उसके अंदर जो extra पानी है उसे हमें जला लेना है तब तक हम ये जो cooker है उसे oil से grease कर लेंगे तो cooker को एकदम वरवा पर से oil से grease कर लेना है ताकि हमारा जो हांडवा है इसमें विल्कुल भी चिपके नहीं और अब ये इस cooker का टककन मैंने लगा दिया है और रख दिया है साइड में और देखिए हमारे हांडवे का बैटर एकदम फर्मेंट होके रेडी हो चुका है ये बैटर को बनाने के लिए मैंने लिया था दो कप चावल, एक कप चने की डाल, आधा कप उड़त की डाल और आधा कप पोहा पोहा को मैंने भीगो के रख दिया था 10-15 मेट के लिए और जो चावल और दाल है उन्हें हमें 4-5 गंटे के लिए भीगो के रखना है और सबको mixture jar में मैंने crush कर लिया है दही के साथ आपके पास छास है तो आप छास से भी उसे grind कर सकते हो और ये देखे इतने दरदर हमारा बैटर होना चाहिए और इतना थीक होना चाहिए बैटर को हमें बहुत पतला नहीं करना है दही या फिर छास कुछ भी आप यूज़ कर रहे हो थोड़ा थोड़ा एड़ करे और उसे grind करे अगर आप दही एड़ कर रहे हो तो थोड़ा सा पानी भी एड़ कर सकते हो और इतना थीक बैटर हमें बनाना है सर्दिया चल रही है तो मैंने रात को ही सब भी गो के रात को ही crush करके रख दिया था तो सुबे में मेरा ये जो बैटर है अच्छे से फर्मेंट होके ready हो गया था और अब मैंने ले ली है लौकी तो यहाँ पे मैंने medium size की लौकी ली है और उसे कद्दू कस कर लिया है और ये mixture के अंदर add कर लिया है यहाँ पर अपने पसंद की कोई भी सबजिया डाल सकते हो पत्ता गोभी हो गई बीन्स हो गए कुछ भी आप इसके अंदर add कर सकते हो इसे इस तरह कद्दू कस करके या फिर चोटे चोटे पीसिस में कट करके इसके अंदर add कर देना है अब अगर आपको ज्यादा दीका पसंद है तो आप मिर्ची ता और कम भी कर सकते हो और इसके अंदर मैंने डाला है एक चमच नमक और उसे अच्छे से कूट निया है नमक डालने से यह अच्छे से कूट जाएगा और अब यह जो बैटर है उसके नर डालेंगे टेस्के अकौर और अब इसके अंदर हम तड़का लगाएंगे तो एक पतिली में ले लिए थोड़ी सी बड़ी साइज की लेंगे और उसके अंदर डालेंगे चार बड़ी चम्मच तेल थोड़ा सा गरम हो जाए फिर इसके अंदर डालेंगे राई राई हमें यहां पर एक चम्मच लेनी है आधी कटोरी भर के मुंगफली तो मुंगफली को भी हमें अच्छे से सौटे कर लेना है मुंगफली जब तक क्रिस्पी ना हो जाए तब तक हम उसे पकाएंगे तो 2-3 मिट में अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगी और अब उसके अंदर डालेंगे आधी कटोरी भर के काजू तो काजु को यहां पर मैंने छोटे-छोटे पीसिस में कट कर लिया है और काजु को भी golden brown होने तक हमें पकाना है और अब उसके अंदर डाला है मैंने एक कटोरी परके हरा लसून हरा लसून को भी हम अच्छे से पका लेंगे तो सारा हम बैटर के अंदर डाल देंगे और उसे अच्छे से mix कर लेंगे तो यह देखिए हल्दी डालने से इसका color कितना बढ़ी आया है सारा बैटर अच्छे से mix हो गया है और अब इसके अंदर डालेंगे एक pouch इनो अगर आपके पास इनो नहीं है इनो नहीं डालना है तो आप इसके अंदर baking soda भी डाल सकते हो आदा चमच हमें baking soda लेना है और दो से तिन drop निम्मू के इसके उपर निचोड़ देने हैं तो यह जो baking soda है अच्छे से फर्मेट हो जाएगा और इनो जैसा ही काम करेगा तो यहाँ पर मैंने इनो डालने के बाद बैटर को एकदम हलके हाथों से मिक्स कर लिया है और अब यह जो हमारा कुकर है वो भी अच्छे से गरम हो चुका है प्रिहीट हो चुका है तो इसके अंदर सारा बैटर डाल देंगे और अब कुकर को इस तरह ही ला लेना है ताकि जो बैटर है सारे कुकर में अच्छे से फैल जाए अब इसके उपर एक और तड़का लगाएंगे तो तड़का लगाने के लिए फिर से हमने ले लिए वही पतिली वही पतिली यूज़ करेंगे क्योंकि बाद में हमें ही बरतन दोने है तो जादा बरतन नहीं बिगाड़ेंगे पतिली में मैंने दो चम्मच जितना तेल ले लिया है और यहां पर मैंने ले लिये मसाले तो खड़े मसाले में हम लेंगे लाल सुखी मिर्च और तेज पत्ता तो दो लाल सुखी मिर्च, दो तेज पत्ता और पांसे छे मैंने कड़ी पत्ते लिए हैं तेल अच्छे से गरम हो जाए फिर उसके अंदर डालेंगे दो चम्मच तिल तिल अच्छे से फूर जाए फिर उसके अदर डाल देंगे ये मसाले जो हमने अभी निकाल के रखे हैं और अब गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे और डालेंगे एक चम्मच लाल सुखी मिर्च लाल सुखी मिर्च डालने के बाद तुरंत इसको हमें जो बैटर है उसके उपर डाल देना है तो ये दीखिए कितना बढ़िया कलर आया है और जो लाल मिर्च हमने तड़के में डाली है उसकी वज़े से इसका फ्लेवर भी बहुत ही बढ़ी आएगा और अब थोड़े से तील उपर से और डाल देंगे ताकि जो जगा खाली है वो भी बढ़ जाए और अब ड़कल लगा के गैस की फ्लेम को एकदम लो करके एक गंटे के लिए हमें इसे छोड़ देना है एक गंटे तक हम उसे नहीं खोलेंगे एक गंटे के बाद हम चेक करेंगे कि वो कितना पका है और अब हम बना लेते हैं लसुन की चटनी लसुन की चटनी बनाने के लिए यहाँ पर चाहिए हमें लसुन तो यहाँ पर मैंने सुखा लसुन लिया है यहाँ पर हमें बहुत सारा लसुन चाहिए और लसुन को चिल लेंगे यह चटनी जो मैं बना रहे हूँ वो टेस्ट में बहुत ही बड़या लगती है आप किसी भी snacks के साथ इसे enjoy कर सकते हो आप जादा बना लोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है फ्रिज में आराम से एक हफते तक ये चटनी ऐसी की ऐसी ही रहती है तो चलिए लसुन को मैंने छिल लिया है और अब करते हैं लसुन की चटनी की तैयारी तो यहाँ पर मैंने फिर से वही पती ले ली है और उसके अंदर ले लिया है तो चम्मच बर की गी और गी थोड़ा सा गरम हो जाए फिर उसके अदर डाल देंगे सारा लसुन और उसे मीडियम फ्लेम पे हमें पकाना है तो लसुन को हमें मीडियम फ्लेम पे जब तक वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक हमें उसे पकाना है 2-3 मिनिट में लसुन अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो ये देखे लसुन अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है गैस के फ्लेम मैंने आफ कर दी है और ये जो लसुन और गी है वो सारा हम एक जार में ले लेंगे लसुन को हमने गी में सोटे किया है तो उसका टेस्ट बहुत ही बढ़ी आएगा अब उसके अंदर डालेंगे दो से तीन चम्मच भरगे लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच नमक, एक चम्मच नीमु का रस और एक चम्मच पानी और इसे हमें ग्राइन कर लेना है एक बार ग्राइन करके फिर से थोड़ा सा पानी एड़ करके फिर से दुबारा हमें उसे ग्राइन करना है तो इस तरह थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करके हमें उसे ग्राइन करना है जितनी थिकनेस वाली चटनी हमें चाहिए उतनी थिकनेस वाली हम बना सकते हैं जितनी तिकी चाहिए उतनी तिकी भी बना सकते हैं तो यह देखे यहाँ पे मैंने उसे ग्राइंड कर लिया अच्छे से मुझे जितनी तिकनेस चाहिए उतनी तिकनेस आ गई है तो इस तरह आप इजी ली यह चटनी बना सकते हो और anytime enjoy कर सकते हो तो यह taste में बहुत ही बढ़ा लगती है तो यह देखें देखने में कितनी बढ़ा लग रही है और खाने में तो tasty है तो यह चत्नी हमारी lesson की एकदम ready है और एक गंटा हो चुका है तो अब हम check कर लेते हैं handwa तो यह देखें handwa भी almost ready है तो sides में से थोड़ा सा यह handwa निकाल के हमें check करना है, taste करना है जो दांत में चिपकेगा तो हमें उसे 10 मिट और रख देना है एकदम low flame पे और अगर नहीं चिपकता है तो समझे हमारा handwa एकदम ready है तो मुझे थोड़ा कच्चा लग रहा था तो मैंने 10 मिट के लिए छोड़ दिया था 10 मिट के बाद gas की flame को off कर देना है और यह cooker को हमें 15-20 मिट थंड़े होने देना है गरम cooker में से हम यह जो handwa निकालेंगे तो एकदम perfectly निकलेगा एकदम थंड़ा होगा तो अच्छे से निकलेगा तो 15-20 मिट या फिर आदा कंटा के लिए उसे छोड़ दे और फिर handwa को निकाले तो यह देखे आदा कंटा हो चुका है और मैं इसे निकाल रही हूँ तो एकदम बढ़िया से पीसिस निकल के बाहर आ जाएंगे यह जो पहला पीस है उसे निकालने में थोड़ से दिक्कत आएगी बाकी सारे पीसिस अच्छे से निकल जाएंगे आप इस handwa को breakfast, lunch, dinner कभी भी खा सकते हो यह दूसरे दिन सुबे morning में बहुत ही बढ़िया लगता है मिलते हैं जल्दी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई जेशी करशना